Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम नेक्स्ट सोम का चैप्टर आपके लिए लेके आए हैं। इसमें हमारे 55 क्वेश्चन रहेंगे। अगर जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following concept is the basic principle of structural design. Basic जो प्रिंसिपल होता है स्ट्रक्चरल डिजाइन का, इनमें से वो क्या होता है? Equally strong column and beam या फिर partially weak column and beam and strong column but weak column beam, weak column या फिर स्ट्रॉन्ग बीम। जो भी बेसिक प्रिंसिपल होते हैं स्ट्रक्चरल डिज़ाइन के, उसमें हम ये कंसिडर करते हैं कि भाई हमारा जो कॉलम होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है, लेकिन बी बीम जो होता है वो वीक होता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्टड कैरीज। स्टड जो होती है उसने क्या कैरी करती है, उसको वो किसको सहन करती है? स्टड जो होती है उस पर कंप्रेसिव लोड लगता है, कंप्रेसिव लोड को वो रिजिस्ट कर सकती है। आप बोल सकते हैं कि भाई वो एक कंप्रेसिव मेंबर होती है। ऐसे ही हमारे पास कॉलम जो होता है वो भी एक कंप्रेसिव मेंबर होता है, लेकिन जो टाई होती है, टाई जो होती है एक टेंशन मेंबर होता है। तो ये आपको पता होनी ज़रूरी है, वैसे बेसिक लेवल का ये क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, वेरी लॉन्ग कॉलम फेल्स। जो लॉन्ग कॉलम हो, वेरी लॉन्ग, यहाँ पे तो आप क्वेश्चन को कंफ्यूज करने के लिए बताया गया है, लेकिन सिंपली आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि भाई लॉन्ग कॉलम जो होता है वो कहाँ पर फेल होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कहाँ पर वो फेल होता है। एक तो होता है क्रशिंग में, एक होता है बकलिंग में। अब दोनों में कंफ्यूजिंग ये होती है कि भाई लॉन्ग कॉलम किस में फेल होता है, शॉर्ट कॉलम किसमें फेल होता है। तो यहाँ से लेकर एक दो क्वेश्चन और भी बन सकते हैं कि भाई सिलेंडर रेशियो जो होता है वो कितना होता है। तो ये आगे हम डिस्कस करेंगे क्योंकि आगे इसको लेकर क्वेश्चन जो है वो आने वाला है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि भाई जो लॉन्ग कॉलम होता है वो किस में फेल होता है। तो लॉन्ग कॉलम जो होता है वो बकलिंग में फेल होता है, लेकिन हमारे पास जो शॉर्ट कॉलम होता है वो किस में फेल होता है, वो क्रशिंग में फेल होता है। ये शॉर्ट कॉलम के लिए है, शॉर्ट कॉलम क्रशिंग में एंड बकलिंग में जो होता है वो लॉन्ग कॉलम फेल होता है। उसके बाद ये क्वेश्चन जो है इसको लेकर ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं यहाँ से लेकर बहुत ही क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन जो है मोस्ट दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक तो जो होता है point sixty five L effective length होती है, एक जो होती है वो टू एल होती है। ये दो तीन क्वेश्चन जो है बहुत ही बार एग्जाम में पूछे गए हैं। एंड तो देखिए हमसे क्या पूछा गया, when the two end of the compression member are fix the effective length will be. दोनों जो एंड है वो फिक्स है भाई, दोनों एंड फिक्स है। It means कि हमारा जो बीम है वो कॉन्टीन्यूस बीम है। कॉन्टीन्यूस बीम, इसको आप ऐसे याद रखिए, फिक्स है, फिक्स है तो उसके लिए हमारा जो आंसर रहता है वो zero point sixty five L उसकी इफेक्टिव लेंथ रहती है। ये हमारा आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन।
वैसे लिखा तो सी है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन के लिहाज से हम देखेंगे तो बी ऑप्शन बनता है, तो 0.65 एल होता है। लेकिन हमसे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई एक हमारा कॉलम होता है जिसका एक एंड तो फिक्स है, दूसरा एंड बिल्कुल फ्री है, तो वो कैंटिलीवर का केस होता है। कैंटिलीवर के लिए टू एल हमारा आंसर होता है। इस पॉइंट को भी आप याद रखिए, कैंटिलीवर के केस में भी इंपॉर्टेंट है। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, Euler formula is not valid for mild steel column when slenderness ratio is. Euler का जो फॉर्मूला है वही not valid for mild steel column when the slenderness ratio is. क्या होता है स्लेंडरनेस रेशियो जो होता है उस केसेस में? अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई आइलर का जो फॉर्मूला होता है वो सिर्फ जो लॉन्ग कॉलम होता है उसके लिए यूज किया जाता है। आपने ये क्वेश्चन जो होगा ये एग्जाम में कई बार देखा होगा या फिर बुक्स पर देखा होगा कि भाई आइलर का जो फॉर्मूला होता है सिर्फ लॉन्ग कॉलम के लिए ही वैलिड होता है, लेकिन रैनकाइन जो होता है वो दोनों के लिए वैलिड होता है, शॉर्ट एंड जो होता है लॉन्ग कॉलम के लिए। लेकिन एक केसेस आता है रैनकाइन का, वो सिर्फ मीडियम के लिए ही आता है। तो ये शायद हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अब यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या दिया है, स्लेंडरनेस रेशियो दिया गया है। अब उससे हमें कैसे सॉल्व करना है, तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए आइलर का जो फॉर्मूला होता है वो कहता है कि भाई हमारा जो कॉलम होता है उसकी जो लंबाई होती है वो उसके डायामीटर के थर्टी गुना होनी चाहिए, थर्टी गुना तक होनी चाहिए, तब ही वो वैलिड होता है उस कॉलम के लिए। तो ये पॉइंट आप याद रखिए। तो लंबाई जो होती है थर्टी गुना होनी चाहिए व्यास के, यानी कि मान के चलो कि आपका जो व्यास है वो तीन है तो थर्टी गुना होनी चाहिए नब्बे, मान के सेंटीमीटर हम मान के चलते तो उसकी लंबाई जो है वो नब्बे सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए जो हमारे पास आंसर रहेगा वो लेस देन एट्टी से कम नहीं होना चाहिए। मोर देन हो जाएगा कोई बात नहीं, ये हमारा आंसर रहेगा, ये भी आंसर रहेगा, लेकिन ये तो है रहेगा ही नहीं, लेस देन नहीं होना चाहिए एट्टी से लिए, तो हम उस कॉलम के लिए आइलर का फॉर्मूला यूज़ करते हैं। आप ये थर्टी वाला केस याद रखिए, लेंथ जो होती है वो थर्टी डायमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, उस केसेस में हम उसको यूज नहीं करते हैं। अब यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए गए हैं, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमसे क्या पूछा गया, the radius of gyration of section of area and moment of inertia about centroid axis is. दूसरा क्या बोल रहे थे, radius of gyration of section of area A and moment of inertia from the axis is. इस क्वेश्चन का क्या आंसर रहेगा?
इस क्वेश्चन का आंसर सेम एक ही होगा। तो स्लेंडरनेस रेशियो जो होता है, radius of gyration of section area moment of inertia जो होता है वो होता है under root I over A होता है, under root I over A इस क्वेश्चन के लिए आंसर होगा। सो, अगला क्वेश्चन हम ये बताते हैं कि failure of column depends upon. Failure column जो होता है वो फेल होता है, वो डिपेंड्स करता है किस पर डिपेंड करता है। कॉलम जो होता है हमेशा उसका जो स्लेंडरनेस रेशियो होता है उस पर ही डिपेंड करता है। ऑप्शन यहाँ पर सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, for the clamped free column the effective length is equal to. For the clamped free column effective length is equal to, effective length जो होती है वो बराबर होती है दो गुना ऑफ उसकी जो एक्चुअल लेंथ होती है, ट्वाइस the actual length, यानी कि जो वास्तविक लेंथ है उसकी, उसके दो गुना होती है। क्लैम्प्ड व्हील के free column the effective length is equal to, effective length जो होती है वो बराबर होती है two times of actual length. अगला देखिए, the maximum axial load which is sufficient to keep a column in small deflected shape is called. Small deflected shape is called, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम ये सब कुछ बोलते हैं, क्रिपलिंग लोड भी बोलते हैं, बकलिंग लोड भी बोलते हैं, क्रिटिकल लोड भी बोलते हैं। All option are correct. D हमारा इसको maximum axial load which is sufficient to keep a column in small deflected shape, तो ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अब यहाँ से भी एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई टू एल किसके लिए होती है, एल किसके लिए होती है, एंड जो एल बटा टू होती है या फिर अंडर रूट टू होती है, ये किसके लिए होती है। यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, equivalent length of the column length L having one end fix and other end is free. बोला कि एक एंड फिक्स है, एक एंड जो फ्री है। तो ये हमारे पास कैंटिलीवर का केस बनता है। कैंटिलीवर के लिए क्या होती है, कॉन्टिन्यूस के लिए क्या होती है, एक साइड फिक्स है, एक साइड जो है वो हिंज्ड है, या दोनों साइड हिंज्ड है। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन जो है बहुत ही बार पूछे जा चुके हैं। अब हमसे क्या पूछा गया है, इक्विवेलेंट लेंथ यहाँ पे पूछी गई है। इक्विवेलेंट लेंथ जो होती है वो क्या होती है, दोनों हमारे जो कॉलम है one end fix and other free. हाँ, ये कैंटिलीवर का केस है। तो कैंटिलीवर के लिए जो हमारा आंसर होता है वो टू एल का होता है। कैंटिलीवर के लिए पूछा गया है one end fix and other end is free, तो कैंटिलीवर के लिए होता है टू एल। ये पॉइंट आप याद रखिए, एक सिरा उसका जो होता है वो फिक्स होता है, दूसरा जो होता है वो फ्री होता है। तो टू एल हमारा ये आंसर हो जाएगा। लेकिन हमारे पास एक ऐसा क्वेश्चन आता है कि भाई दोनों ही जो उसके सिरे होते हैं वो क्या होते हैं, हिंज्ड होते हैं। हिंज, ये देखिए हिंज्ड कुछ इस तरह का होता है, तो उसके लिए एल हमारा इक्विवेलेंट लेंथ होती है।
एक हमारे पास केस आता है कि भाई दोनों जो एंड है वो फिक्स है, यानी कंटिन्यू केस आता है, दोनों एंड फिक्स होते हैं, तो उसके लिए जो होता है वो एल बटे दो होता है। ये फिक्स बीम के लिए हो गया हमारा पास, फिक्स कॉलम कंटिन्यूस के कॉलम के लिए हो गया। अब हमारे पास एक ही कॉलम बचता है भाई, एल बटे अंडर रूट टू। अब ये किसके लिए होता है ये आपको पता होना चाहिए। एक एंड इसका क्या होता है, फिक्स होता है, दूसरा एंड जो होता है वो क्या होता है, हिंज्ड होता है। ये पॉइंट भी आप याद रखिए। तो इस क्वेश्चन के लिए तो हमारा आंसर ए आंसर बन जाएगा, ये पॉइंट आप याद रखिए। अब ये भी वैसा ही क्वेश्चन पूछा जा चुका है यहाँ पर। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, column length of L with both end fix may be considered as equivalent to a column length dash with the both end hinged. तो क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई एक कॉलम है हमारे पास जिसकी लेंथ एल है विद उसके जो बोथ एंड है वो फिक्स है, उसको हम क्या कंसिडर कर रहे हैं, इक्विवेलेंट कंसिडर कर रहे हैं। किसका, equivalent column of length dash with both end hinged, both end hinged. तो उसके लिए हमारा आंसर एल बटे दो हो जाएगा। फिक्स कॉलम के लिए एल बटे दो हमारी इक्विवेलेंट लेंथ होती है, लेकिन हिंज्ड के लिए एल होती है। तो ये बोर्ड ने भी इसको आंसर सही माना है, ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। जिसके जो बोथ एंड हिंज्ड होते हैं उसके लिए इक्विवेलेंट लेंथ एल होती है, लेकिन फिक्स के लिए एल बटे दो होती है। जिसके दोनों सिरे जो होते हैं वो फिक्स होते हैं। तो कॉलम को, फिक्स कॉलम को हम कंसिडर कर रहे हैं कॉलम, यानी कि क्वेश्चन जो है फिक्स जो जिसके दोनों सिरे फिक्स हैं उसको हम कंसिडर कर रहे हैं इक्विवेलेंट, किसके बराबर समझ रहे हैं हम, column of length dash with both end hinged. तो एल बटे दो हमारे पास जो फिक्स एंड के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, the effective length of circular electrical pole of length L and constant diameter erected on ground is where I is unsupported length. I जो है वो अनसपोर्टेड लेंथ है, तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर टू एल हो जाएगा। ये भी भाई ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया है, इक्विवेलेंट लेंथ जो होती है इफेक्टिव लेंथ के बारे में ही क्वेश्चन पूछा गया था। तो अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, if Rankine criteria is applied for failure of brittle material के लिए, रैनकाइन का जो क्राइटेरिया है वो अप्लाई किया जाता है भाई फेलियर ऑफ ब्रिटल मटेरियल के लिए, then which of the following will be necessary condition. Necessary condition जो होती है इनमें से वो कौन सी होती है।
नेसेसरी कंडीशन जो होती है वो होती है maximum principal stress, maximum principal stress. अगला क्वेश्चन देखिए, the load at which an element a member और structural as a whole either collapse in service और buckle in load test and develop excessive lateral deformation और instability is called. उसको हम क्या बोलते हैं? बकलिंग लोड हम उसको बोलते हैं, बकलिंग लोड। अगला क्वेश्चन देखिए, Euler formula for column is valid for. Euler जो होता है उसका जो फॉर्मूला होता है वो वैलिड होता है सिर्फ लार्ज स्लेंडरनेस रेशियो के लिए, तो ग्रेटर देन 80 होना चाहिए, या फिर उसकी जो लेंथ होती है कॉलम की वो 30 गुना होनी चाहिए उसके डायमीटर के, 30 डी आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the load at which column just buckle. एक ऐसा लोड जहां पर हमारा कॉलम जस्ट बकल हो जाता है तो वो क्या कहलाता है? जस्ट बकल, तो वो क्या कहलाएगा? जस्ट बकल हो जाएगा तो उस केस के लिए आप उसको बकलिंग लोड भी बोल सकते हैं, क्रिटिकल लोड भी बोल सकते हैं, क्रिपलिंग लोड भी बोल सकते हैं। सो एनी ऑफ एबव हम उसको बोल सकते हैं। जो हमारे पास शॉर्ट कॉलम होता है उसका जो स्लेंडरनेस रेशियो होता है वो बत्तीस से कम होता है, मीडियम के लिए बत्तीस से एक एक सौ बीस के, के बीच में होता है, एंड लॉन्ग कॉलम के लिए 120 से ज़्यादा होता है। कॉमन क्वेश्चन है, इसको कोई भी सॉल्व कर सकता है, ठीक है। मैंने आपको थोड़ी सी रिवीजन के लिए बता दिया। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन बोल रहा है कि according to Euler column theory the crippling load for a column of length fix at the both end is dash, the crippling load for similar column hinged at the both end is. तो क्या होगा? तो वो फोर टाइम्स होती है, चार गुना होती है, फोर टाइम्स होती है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, a column with maximum equivalent length has, a column with maximum equivalent length has, उसके पास क्या होता है? अब देखिए जो एक ऐसा कॉलम जिसके पास मैक्सिमम इक्विवेलेंट लेंथ होती है, अब एक के पास जो होती है वो एल होती है, एक के पास टू एल होती है, एक के पास एल बटे दो होती है, यानी कि हाफ है तो एल का आधा ही हो गया, एक पास सिंपली एल ही है। मान चलो कि आपकी लेंथ जो है वो थर्टी है तो एल थर्टी ही रहेगी, टू एल यानी कि टू इंटू थर्टी हो जाएगी इक्विवेलेंट लेंथ जो होगी, एल बटे लो थर्टी बटे टू हो जाएगा तो पंद्रह आ जाएगी। तो इस तरह से अंडर रूट जो सॉरी एल बटे अंडर रूट टू जो होगी तो इसकी भी बहुत ही कम आ जाएगी। आप रूट निकालेंगे तो रूट निकालने के बाद इसकी लेंथ भी कम हो जाएगी। तो हमारे पास जो मैक्सिमम इक्विवेलेंट लेंथ बनती है वो टू एल यानी कि कैंटिलीवर के केस की बनती है। तो कैंटिलीवर का केस कौन सा होता है? One end fix and other end free. So option D हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा।
अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, the equivalent length of a column having length L fix at both end is, fix at both end is, तो वो क्या होगा? फिक्स बोथ एंड, जो बोथ एंड फिक्स होता है उसके लिए एल बटे दो हमने अभी uh, किस क्वेश्चन में डिस्कस मैंने पीछे बताया था आपको, एल बटे दो जो होती है जिसके दोनों एंड जो होते हैं वो फिक्स होते हैं। तो इसका क्या मीनिंग होता है, अब यहाँ पे हमें ये सॉल्व क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो एल बटे दो यानी कि एल लेंथ का हाफ, लेंथ का हाफ, तो हमारे पास जो लेंथ है तीस है, मान के चलो कि दो हाफ पंद्रह हो गया एल बटे, तो हम ऐसा लेते करते हैं कि भाई हमारे पास लेंथ जो है एक मीटर की है, तो एल एक बटे दो, इसको डिवाइड करेंगे तो पॉइंट फिफ्टी हमारे पास आंसर आ गया, यानी कि पॉइंट फाइव एल ये आंसर हो जाएगा। इक्विवेलेंट लेंथ जो बनेगी इस कॉलम के लिए पॉइंट फिफ्टी एल बन जाएगी, ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। ऐसे ही हो सकता है कि आपको वैसे अभी हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है कॉलम जो कैंटिलीवर का केस था, ये तो हमारे पास कॉन्टिन्यूस बीम का केस है। ऐसा ही हमारे पास हिंज्ड का भी केस आ सकता है और जो दूसरा केस भी आ सकता है, एक फिक्स एक हिंज्ड वाला। तो ये दोनों ही आपको पता होनी चाहिए, तीनों के बारे में ही पता होना जरूरी है। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, एक vertical long vertical member subjected to an axial compression load is called, long vertical member subjected to axial compression load is called, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको आप कॉलम बोलते हैं, स्ट्रट, टाई, टेंशनर मेंबर होता है। तो ए आप इसको आंसर सही मान लीजिए भाई, ए ही आंसर होगा। अब नेक्स्ट वन देखिए, the ratio of the effective length of column and the minimum radius of gyration of its cross sectional area is known as. The ratio of effective length of column and minimum radius of gyration of its cross sectional area is, हमारे पास ये होता है, ये इसकी डेफिनेशन है भाई। स्लेंडरनेस रेशियो की डेफिनेशन जो होती है वो होती है effective length of column and minimum या फिर least radius of gyration. Minimum भी कम होता है, लीस्ट भी कम ही होता है, तो ये आप कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। Least radius of gyration of its cross sectional area, जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है कॉलम का, उसको स्लेंडरनेस रेशियो ही हम बोलते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, column is known as medium size if its slenderness ratio lies between. जो शॉर्ट कॉलम होता है बत्तीस होता है, बत्तीस से एक सौ बीस के लिए मीडियम होता है, ग्रेटर देन बत्तीस एक सौ बीस जो होता है वो क्या होता है लॉन्ग कॉलम के लिए, तो मीडियम के लिए बत्तीस एक सौ बीस हमारा आंसर हो जाएगा। कॉमन क्वेश्चन है, कोई भी दिमाग लगाकर सॉल्व कर सकता है। Euler formula is valid for, Euler का ये भी कॉमन क्वेश्चन है, मैंने पीछे आपको बता डिस्कस किया हमने कि आइलर का फॉर्मूला किसके लिए वैलिड होता है। आइलर का वाला कॉलम जो होता है सिर्फ लॉन्ग कॉलम के लिए वैलिड होता है, उसकी लेंथ जो होती है वो तीन गुना होनी चाहिए उसके डायमीटर के, कॉलम के डायमीटर के, थर्ट सॉरी थर्टी गुना हो, तीन गुना नहीं थर्टी गुना होती है, कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था कि एक केस ऐसा भी आएगा जिसमें रनकाइन गॉर्डन फार्मूला के बारे में हम डिस्कस करेंगे, तो इसमें वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई Rankine Gordon formula use to find out the buckling load of column, buckling load of column is, वो कौन सा होता है, तो वो मीडियम कॉलम के लिए ही होता है। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, the allowable stress in a long column can be considered by increasing the. Exam में शायद आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई जो रेडियस ऑफ गायरेशन होता है उसका यूनिट क्या होता है। रेडियस ऑफ गायरेशन जो होता है उसका यूनिट जो होता है वो एम एम होता है। ये पॉइंट आप याद रखिए। अब ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एलोएबल स्ट्रेस जो होता है in a long column, long column can be increase by increasing the, क्या आपको इंक्रीज करना है तो हमारा लॉन्ग कॉलम का एलोएबल स्ट्रेस इंक्रीज हो जाता है, तो वो होता है हमारा रेडियस ऑफ गायरेशन। इसका यूनिट मैंने आपको बता दिया एम एम होता है। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a compression member is term as column और स्टड। कंप्रेशन मेंबर को आप कॉलम बोल सकते हैं, स्टड भी बोल सकते हैं। If the ratio of its effective length to least lateral dimension is more than, so एक कंप्रेशन मेंबर उसको आप कॉलम या स्टड भी बोल सकते हैं। If its effective length to least least lateral dimension जो होती है वो थ्री टाइम से ज़्यादा होनी चाहिए, थ्री से ज़्यादा कम नहीं होनी चाहिए। कम का एक और केस होता है तो वो मुझे याद नहीं आ रहा है कि किसका केसेस होता है, तो वहाँ पर क्या होता है कि भाई वहाँ पर तीन से कम होती है, लेकिन कॉलम के लिए जो होती है वो तीन से ज़्यादा ही होती है। तो ऑप्शन यहाँ पे हमने बहुत सारे ऑप्शन भी प्रोवाइड कर दिए, ए दो बार आ गया है, तो तीन हमारे पास आंसर रहेगा। अब अगला क्वेश्चन भी सेम वैसा ही है, तो यहाँ पे थ्री आंसर रहेगा, कॉलम को आप पढ़ सकते हैं। अब क्वेश्चन बोला कि the column that fails due to direct stress, एक ऐसा कॉलम जो डायरेक्ट स्ट्रेस की वजह से फेल होता है वो कौन सा होता है, तो वो शॉर्ट कॉलम होता है।
इस क्वेश्चन का भी आंसर यही रहेगा, थ्री रहेगा। अब ये कॉलम जो होता है शॉर्ट कॉलम, वो डायरेक्ट स्ट्रेस की वजह से फेल होता है, शॉर्ट कॉलम। अगला क्वेश्चन, ये स्लेंडर रेशियो जो होता है इसकी डेफिनेशन तो हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं कि भाई क्या होती है। Effective length to least radius of gyration जो होती है वो उसकी डेफिनेशन होती है। अब ये क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, ability of a material to regain its original shape upon the removal of the applied load is term as. Material की एक ऐसी एबिलिटी, एक ऐसा गुण जिसके कारण अगर आप उसको बाहर लगाते हैं, बाहर लगाने के बाद उसकी जो शेप होती है वो चेंज हो जाती है। जब आप उस बाहर को हटा लेते हैं तो वापस वो अपनी उसी शेप में आ जाता है। तो वो क्या होती है, वो कौन सी एबिलिटी होती है, उसको आप क्या, क्या कौन सा मटेरियल बोलते हैं, प्रॉपर्टी बोलते हैं। यहाँ पर वैसे इलास्टिसिटी होता है तो शायद बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, लेकिन इलास्टिसिटी नहीं दिया गया तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो उसको तो हम इलास्टिसिटी बोलते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर रेजिलेंस हो जाएगा। रेजिलेंस जो होता है वो भी एक लचीलापन ही होता है। जो रेजिलेंस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इलास्टिसिटी के। ये पॉइंट भी आप याद रखिए, प्रोपोर्शनल होता है इलास्टिसिटी के लिए, इसलिए हमारा आंसर ये आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, था phenomena of decrease resistance of material due to reversal of stress is called. Reversal of stress, तो उसके लिए क्या आंसर रहेगा? उसके लिए हमारा आंसर फटीग आंसर होता है। Fatigue is the correct answer हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, in a beam cross sectional when the axis of symmetry in vertical plane does not coincide with the shear centre the cross sectional experience, तो उसको ट्विस्टिंग हम बोलते हैं, ट्विस्टिंग हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a shaft the shear stress is not directly proportional to. Shaft जो होती है उसमें shear stress जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होती है, तो वो लेंथ ऑफ the shaft जो होती है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होती है, बाकी सभी के होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो pick up the incorrect statement from the following, the torsional resistance of a shaft is directly proportional to. गलत स्टेटमेंट हमें चूज करनी है। Torsional resistance of shaft is directly proportional to, तो वो क्या आंसर रहेगा? तो moment of inertia of the shaft, ये गलत है, बाकी सारी सही है।
अब नेक्स्ट में क्वेश्चन बोला कि maximum shear stress occur on the outermost fibre of the circular shaft under torsion in closed conglide helical spring the maximum shear stress occur on. Maximum shear stress आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? तो वो होता है इनर मोस्ट फाइबर जो होता है वहाँ पर आपको मैक्सिमम shear stress देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखिए था, predominant effect of an axial tensile force on a helical spring is. Helical जो स्प्रिंग होती है उस पर जो एक्सियल टेंसाइल फोर्स का इफेक्ट पड़ता है वो कौन सा बनता है, उससे क्या होता है? उससे ये होता है कि हमारी स्प्रिंग जो होती है वो ट्विस्ट हो जाती है, ट्विस्टिंग फोर्स उस पर लगती है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, which among the following are the correct assumption made in torsion formula. Torsion फॉर्मूले के लिए कौन सा यहाँ पर करेक्ट है? तो टॉर्जन के लिए तो भाई यहाँ पे सारे ही सही हैं, ए बी सी डी सारे ही सही हैं। Flat spring, flat spiral spring are used in. Flat spiral spring जो होती है वो किस में यूज की जाती है भाई? जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। तो वो घड़ी जो होती है उसमें यूज की जाती है, घड़ियों में यूज की जाती है फ्लैट स्पाइरल स्प्रिंग जो होती है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, which of the following section should preferably be used at place where torsion occur. Torsion आपको देखने को मिलता है वो क्या होता है? तो वो होता है box type section. Box type section में आपको टॉर्जन जो होता है देखने को मिलता है। अगला भी सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, in a situation where torsion of dominant which of the following is desirable section. Box section जो होता है वो डिजायरेबल होता है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, to effectively resist torsion, torsion जो होती है उसको रजिस्ट करना है, which type of steel cross sectional geometry will be preferred amongst the following. तो वो होता है बॉक्स। बॉक्स जो होता है वो टॉर्जन को रजिस्ट कर सकता है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन पूरा बोला कि which of the following section will be best in torsion. Torsion के लिए जो सेक्शन बेस्ट होता है वो कौन सा होता है? वो होलो सर्कुलर जो होता है वो बेस्ट होता है। नेक्स्ट देखिए, a rectangular bar has been subjected to torsion. Rectangular bar has been subjected to torsion, the maximum shear stress will occur. Maximum shear stress will occur at कहाँ पर? At the corner, sorry at the middle middle of longer side, at the middle of longer side, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसका भी क्वेश्चन सेम वही रहेगा, ये सेम ही एक क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of steel is use to make axle and spring. किस तरह का स्टील आप यूज करते हैं ताकि आप एक्सल एंड स्प्रिंग बना सकते हैं। एक्सल एंड स्प्रिंग बनाने के लिए आप किस तरह का स्टील जो होता है उसको यूज करते हैं, तो उसके लिए हम जो करते हैं वो करते हैं वेनेडियम स्टील। वेनेडियम स्टील जो होता है इसको आप एक्सल एंड स्प्रिंग बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, angle of twist is proportional to twisting moment. Angle of twist जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है ट्विस्टिंग मोमेंट, डायरेक्टली होता है, इनडायरेक्टली होता है या फिर क्या होता है, तो वो डायरेक्टली होता है। एंगल ऑफ ट्विस्ट जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ट्विस्टिंग मोमेंट के। ऑप्शन ए आंसर बन जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट देखिए, the maximum twisting moment. Maximum twisting moment a shaft can resist is the product of the principal shear stress and is the product of principal and shear stress and, तो क्या का आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। जिसने चैनल को भाई सब्सक्राइब नहीं किया, दोबारा से बोल रहा हूँ कर लीजिए, तो उसको आप पोलर मोमेंट मॉडुलस बोलते हैं, पोलर मॉडुलस आप उसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है circular shaft is said to be in pure torsion. Circular shaft जो होती है is said to be in pure torsion when twisting moment on its both end is. Twisting moment जो होता है of its both end is equal and in opposite direction. Option B answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, at the free end of a shaft, free end जो होती है शाफ्ट की एंगल ऑफ ट्विस्ट जो होता है उस पर कितना होता है। एंगल ऑफ ट्विस्ट जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, मैक्सिमम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, a closed coil helical spring is subjected to torsion torque about its axis, the spring wire should experience a. Spring wire जो होती है वो एक्सपीरियंस ए, तो उस पर क्या लगता है, तो उस पर यह लगता है कि torsional resisting shear stress, option D answer हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, when a shaft is subjected to twisting moment every cross section of shaft will be under, will be under. Every shaft जो होती है क्रॉस सेक्शन की वो किस में होती है, तो वो शेयर स्ट्रेस में ही होती है, शेयर स्ट्रेसेस में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when a solid shaft is subjected to torque torsion, when a solid shaft is subjected to torsion the shear stress induced at its center is zero, zero induce होता है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following structural member resist torsion.
टोर्जन को रजिस्ट कौन करता है? टोर्जन को रजिस्ट करती है भाई शाफ्ट, शाफ्ट रजिस्ट करती है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट 54 क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Dash is particularly desirable in material which are subjected to shock loading. Dash बहुत ही खास तौर पर मटेरियल में हमें जरूरी होता है which are subjected to shock loading. Shock loading के लिए कौन होता है? तो वो होता है टफनेस। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the property by which a metal resist impact load. Impact load जो होता है वो टफनेस के द्वारा ही ज्ञात किया जाता है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the ability of a material to absorb energy till the breaking और rupture takes place is known as. कोई किसी मटेरियल की एक ऐसी प्रॉपर्टी या है पदार्थ की एक ऐसी, किसी पदार्थ की एक ऐसी एबिलिटी जहां पर बोल रहा है कि टिल the breaking और रप्चर से तक वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करके रखता है, उसको आप टफनेस बोलते हैं। टफनेस हम उस प्रॉपर्टी को बोलते हैं। Out of the following which is the least elastic, which is the least elastic, हमें ये बताना है कि लीस्ट इलास्टिक जो होता है वो कौन सा होता है। तो देखिए इलास्टिक क्या होता है, इसकी डेफिनेशन तो मैंने आपको बता चुकी है, इलास्टिसिटी, कि भाई किसी भी मटेरियल पर अगर आप लोड लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं, तो फोर्स लगाने के बाद वो अपनी शेप चेंज कर देता है। अगर आप उस लोड को हटा लेंगे तो वो अब वापस अपनी उसी शेप में आ जाता है, तो उसको आप इलास्टिसिटी बोलते हैं। तो लीस्ट इलास्टिसिटी जो होती है वो रबड़ में होती है, मैक्सिमम जो होती है वो माइल्ड स्टील में होती है। इसलिए हमारा डी इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। ये लीस्ट के बारे में पूछा था एंड मैक्सिमम जो होती है वो किसमें होती है, हमारे पास माइल्ड स्टील में होती है। ये केस भी आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, progressive deformation of a material at slow rate for applied constant loading is called as. Progressive deformation जो होती है मटेरियल के एट स्लो रेट पर, स्लो रेट देखिए जहाँ पर आपको स्लो रेट देखने को मिलता है आप सिंपली इस पर आंसर लगा दीजिए, क्रीप। क्रीप पर आंसर, ये टाइम डिपेंडेंट होता है, स्लो लोडिंग बस सेम वही क्वेश्चन है, क्रीप क्वेश्चन अलग है लेकिन क्वेश्चन का आंसर सेम है, पूछने का तरीका जो अलग अलग होता है लेकिन आंसर सेम ही होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, a material is called ductile. एक मटेरियल को आप कब डक्टाइल बोले, बोलेंगे, यदि उसके पास क्या होगा, यदि उसके पास क्या होगा, ये पॉइंट आपको बताऊं। If a material is has ductile, if it has, it has तो उसके पास जो होता है वो क्या होता है, प्लास्टिक इलोंगेशन जो होता है वो बहुत ही लंबा होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है। It has long plastic elongation. Option B हमारा उसका आंसर हो जाएगा। डक्टाइल मटेरियल वो होता है जिसके पास लॉन्ग इलोंगेशन होता है, बढ़ावा, पतली सितार में आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं डक्टाइल। ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the area under the stress strain plot represent. Area under the stress strain plot represent, वो क्या रिप्रेजेंट करता है? Energy required for cause failure के लिए, energy required of cause failure, option ये रिप्रेजेंट करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, resilience of material is given by. Resilience जो होता है मटेरियल का वो गिवन बाय, यानी कि उसको दर्शाया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है किसके द्वारा? रेजिलेंस जो होता है उसकी डेफिनेशन क्या होती है भाई? तो वो होती है strain energy per unit volume of material. Strain energy per unit volume of material is called resilience, ये आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, material said to be perfectly elastic. A material is said to be perfectly elastic, उसको आप क्या बोलते हैं? इलास्टिक जो होता है, it regains its original shape on removal of load. ये कुछ लोड होना था यहाँ पे, थोड़ा ऑप्शन गलत हो गया है। यदि भार को हटाने के पश्चात ये अपने वास्तविक आकार को पुनः प्राप्त कर लेता है तो आप उसको इलास्टिक बोलते हैं, परफेक्टली इलास्टिक बोलते हैं। ये डेफिनेशन मैं दो तीन बार बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following material is expected to have the least value of Young modulus of elasticity, plasticity. यहाँ पर भी स्पेलिंग मिस्टेक है, elasticity. Young modulus of elasticity जो होती है वो लीस्ट होती है, किसमें लीस्ट होती है भाई? लकड़ी में होती है लीस्ट। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, due to which of the effect does concrete tend to expand laterally and longitudinally crack become visible when the lateral strain exceed the limiting tensile strain of concrete is now called Poisson effect. उसको आप पॉइजन इफेक्ट बोलते हैं। स्ट्रेन, स्ट्रेन आप इसको याद रखिए, लैटरल लॉन्गिट्यूडनल। तो देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, if the, if yield point does not exist, yield point जो होता है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो working stress is taken as that of the proof. Working stress जो होता है वो आप लेते हैं प्रूफ का, कितना लेते हैं, तो वो हम लेते हैं zero point two. Zero point two is proof stress, zero point two ये आप लेते हैं, आपको पता है। अगला क्वेश्चन देखिए, for which type of material is there no change in rate of strain. Which type of material is there, यहाँ पर मटेरियल दिया गया है, which type of material is there no change in rate of strain में, रेट ऑफ स्ट्रेन में कोई भी चेंजेस नहीं हो रहा है, वो ब्रिटल होता है, ब्रिटल मटेरियल में होता है। ब्रिटल मटेरियल जो होता है अगर आप बाहर लगाएंगे तो ये चकनाचूर हो जाएगा, इसको आप ग्लास बोल सकते हैं, ग्लास इसका एग्जाम्पल होता है। ब्रिटल मटेरियल के मैंने आपको एग्जाम्पल बता दिया, डायमंड भी इसका एग्जाम्पल होता है, हीरा जो होता है वो भी ब्रिटल में ही आएगा भाई, कांच हो गया, कंक्रीट हो गया, तो ये चीज़ आप सारी आप याद रखिए। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the strain energy stored in body with sudden load application the maximum stress induced is twice the stress induced when when the same load is applied gradually, same load is applied gradually, यहाँ पे लोड होगा भाई, लोड नहीं होगा, ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, strain energy stored in material when it strain within elastic limit is term as, उसको हम क्या बोलते हैं, रेजिलेंस बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, total strain energy store in body is term as, total strain energy जो स्टोर की जाती है उसको रेजिलेंस ही बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when a body is strain within elastic limit, when a body is strain within elastic limit the store energy in body is known as, store energy in body is known as strain energy, strain energy. भाई बॉडी में जो एनर्जी स्टोर की जाती है वो स्ट्रेन एनर्जी ही होती है, चाहे इसकी डेफिनेशन जो है रेजिलेंस की हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, proof resilience of a body per unit volume is known as, proof resilience of a body per unit volume is known as, उसका हम उसको मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस बोलते हैं, मॉडुलस ऑफ रेजिलेंस हम उसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन भी सेम वैसा का वैसा है, the greatest amount of strain energy per unit volume that material can absorb without exceeding its proportional limit is modulus of resilience हम उसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of ultimate creep strain to elastic strain, the ratio of ultimate creep strain to elastic strain is known as, उसको हम क्रीप कॉफिशिएंट बोलते हैं, क्रीप कॉफिशिएंट। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following statement regarding modulus of elasticity of high tensile steel is correct? High tensile steel is correct is equal to the elastic modulus of steel, ये सही है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, the property of material by which can by rolled into sheet is called. Rolled into sheet, sheet में जो कन्वर्ट करता है वो कौन करता है भाई? शीट में हमारा मेलेबल करता है, लेकिन डक्टिलिटी जो होती है इसमें आप पतली सी तार में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगला भी सेम वैसा का वैसा क्वेश्चन है, the property of material by which it can be beaten और rolled into plate, plate sheet, plate sheet malleable. Option D हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the phenomena of decrease resistance of material due to reversal of stress is called. Decrease resistance of material due to reversal of stress is called as, उसको आप फटीग बोलते हैं, फटीग हम उसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ductility of which of the following is maximum. Ductility किसकी मैक्सिमम होती है? जिसमें कार्बन कंटेंट सबसे कम होगा उसमें डक्टिलिटी आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो रोट आयरन में पॉइंट पंद्रह परसेंट जो होता है वो कार्बन कंटेंट होता है। ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following has least carbon content. Least carbon content किसमें होता है? इन चारों में से रोट आयरन में होता है पॉइंट पंद्रह परसेंट। ये जो होती है लोहे की प्योरेस्ट फॉर्म होती है, प्योर फॉर्म जो होती है आयरन की वो रोट आयरन ही होती है। Endurance limit is, endurance limit जो होती है वो क्या होती है? Endurance limit the maximum stress at which even a billion reversal of stress cannot failure of the material. एक ऐसा मैक्सिमम स्ट्रेस आप बार बार लगा रहे हैं, बिलियन बार लगा रहे हैं, एक ही सामान का लगा रहे हैं, फिर भी हमारा मटेरियल जो है वो फेल नहीं हो रहा है, उसको आप सहनशील सीमा बोलते हैं, एंड्योरेंस लिमिट बोलते हैं, सहनशीलता आप उसको बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, during tensile test of flat bar of low carbon steel with polished surface the lucid lines of the flat side of specimen indicate that the failure is due to. Failure जो होता है इज ड्यू टू, तो वो होता है शीयर की वजह से फेलियर होता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, if material show similar property in different direction then it is called. Same direction, same point, different direction, ये तीनों अलग अलग है, तो आपको ये पता होना जरूरी है भाई। सिमिलर प्रॉपर्टी, समान प्रॉपर्टी जो है डिफरेंट डायरेक्शन में अब वो शो कर रहा है, तो वो क्या होता है। सो, यहाँ पे क्या बोल रहा है, similar property in different direction. Similar यानी कि समान, डिफरेंट डायरेक्शन। डिफरेंट डायरेक्शन का क्या मीनिंग है, ऑल डायरेक्शन में। ऑल डायरेक्शन के लिए मैंने आपको बताया था डिफरेंट डायरेक्शन या फिर ऑल डायरेक्शन, यानी कि ऑल डायरेक्शन चार दिशाएँ होती हैं भाई, डिफरेंट डायरेक्शन ये भी एक ही बात आ गई, तो हमारा आंसर आइसोट्रॉपिक होता है। एक एनिसोट्रॉपिक होता है, इसके लिए हमारा आंसर जो होगा वो डिफरेंट होता है। यहाँ पे क्या होता है एनिसोट्रॉपिक में कि ये डिफरेंट प्रॉपर्टी जो होती है, यहाँ पे सिमिलर प्रॉपर्टी था, प्रॉपर्टी था। एनिसोट्रॉपिक क्या होता है कि इसमें भाई डिफरेंट प्रॉपर्टी जो होती है वो डिफरेंट डायरेक्शन में शो करता है। डिफरेंट प्रॉपर्टी, सिमिलर प्रॉपर्टी थी यहाँ पे, यहाँ पर डिफरेंट प्रॉपर्टी होती है डिफरेंट डायरेक्शन में शो करता है। इन दोनों में सिर्फ ये डिफरेंस है, बाकी देखिए एनिसोट्रॉपिक आइसोट्रॉपिक, यहाँ पे सिर्फ एन का फर्क है और यहाँ पे बाकी आगे जो है वो सेम सेम ही है। तो इस चीज़ का आप याद रखिए, ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट वन क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Young modulus of mild steel is. Mild steel का यंग मॉडुलस कितना होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कितना होता है भाई? तो माइल्ड स्टील का जो यंग मॉडुलस होता है वो होता है two into sorry two point one into ten raise to power six K G per centimetre होता है Young modulus of mild steel. Option A answer हो जाएगा, ये आपको रटना पड़ेगा। अगला देखिए, modulus of rigidity for structural steel is. Modulus of rigidity जो होता है स्ट्रक्चरल स्टील का वो कितना होता है? स्ट्रक्चरल स्टील जो होता है zero point seven six nine into ten raise to power five newton per M M square जो होता है, ये स्ट्रक्चरल स्टील का यंग मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, which one of the following substance has largest value of Young modulus. Largest value of Young modulus is किसके पास होती है? चार ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे दिए गए हैं, किसके पास होती है? तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको इन सभी के यंग मॉडुलस के बारे में पता होना चाहिए। जैसे कि रबड़ की अगर आप बात करेंगे तो 0.01 से लेकर 0.1 गीगा पास्कल होगी, सभी के लिए गीगा पास्कल में मैं आपको बता रहा हूँ। तो लीस्ट जो होती है वो रबड़ में होती है। उसके बाद नाइलॉन की अगर आप बात करेंगे 2 से 4 होती है गीगा पास्कल। आयरन की अगर आप बात करेंगे 200 गीगा पास्कल होती है। कॉपर की अगर आप बात करेंगे 117 गीगा पास्कल होती है। तो लीस्ट जो होती है वो रबड़ में होती है। यहाँ पे हमसे क्या पूछा है, लार्जेस्ट यानी कि मैक्सिमम पूछा है, तो 200 जो होती है वो आयरन की होती है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, change in unit length of material to change in temperature is called. Change in unit length of material to change in temperature is called as, उसको आप टेम्परेचर स्ट्रेस बोलते हैं, टेम्परेचर स्ट्रेस बोलते हैं। ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, यूनिट ऑफ स्ट्रेन। स्ट्रेन जो होता है उसका यूनिट क्या होता है? स्ट्रेन का कोई भी यूनिट नहीं होता है, वही यूनिट लेस होता है, unit less. Option A answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, extension per unit length is defined as. Extension बढ़ रही है भाई यूनिट लेंथ जो है किसी भी मटेरियल की, उसको आप टेंसाइल स्ट्रेन बोलते हैं। टेंसाइल स्ट्रेन में क्या होता है कि हमारी जो लेंथ होती है पर यूनिट बढ़ जाती है, उसको टेंसाइल स्ट्रेन बोलते हैं। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, unit weight of roller structural material is. Unit weight जो होता है रोलर स्ट्रक्चरल माइल्ड स्टील के लिए वो कितना होता है? चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो यूनिट वेट की अगर आप बात करेंगे roller structural steel mild steel के लिए तो वो होता है सात पॉइंट आठ पाँच। सात पॉइंट आठ पाँच जो होता है वो किस में होता है? ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में होता है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में होता है। ये चीज़ कॉमन है। माइल्ड स्टील देखिए सभी को पता है कि भाई सात अठहत्तर सौ पचास होती है, सात पॉइंट आठ सेंटी पाँच जो होती है वो सेंटीमीटर में होती है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, the tendency of material to shatter on receiving shock is known as. Shatter on receiving on shock is term as brittleness. झटके लगने में पदार्थ के बिखरने की प्रवृत्ति जो होती है, जब भी उस पर झटका लगता है तो वो बिखर जाता है, टुकड़ों में बिखर जाता है, तो ब्रिटल उसको बोलते हैं। कांच में आपने देखा होगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, the intensity of resisting force normal to sectional plane is. Tendency of sorry intensity, question भी थोड़ा सा, intensity of resisting force normal to sectional plane is called. So हम उसको बोलते हैं intensity of normal stress. Intensity of normal stress हम उसको बोलते हैं। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा क्वेश्चन के लिए। Stress is defined as, stress जो होता है आप उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं? यहाँ पे हिंदी में ऑप्शन दिए गए हैं। Stress is defined as the, stress को आप डिफाइन कर सकते हैं force acted per unit area, force applied per unit area, force applied per unit area, फिर force acted per unit area, उसको आप स्ट्रेस बोलते हैं। फोर्स पर यूनिट एरिया जो होता है ये जो होता है स्ट्रेस की डेफिनेशन होती है, फोर्स पर यूनिट एरिया। इसका जो यूनिट होता है वो होता है newton per metre square, newton per metre square इसका स्ट्रेस का यूनिट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, resisting force parallel to plane is called as. Resisting force जो होती है वो पैरेलल होती है प्लेन के, उसको आप क्या बोलते हैं? Is known as.
तो उसको हम बोलते हैं shearing resistance. Shearing resistance, resisting force parallel to plane is called shearing force. Definition है, याद करनी पड़ेगी। अगला देखिए, the ratio of load to the actual cross sectional area is called as, the ratio of load to the actual cross sectional area is called, उसको हम क्या बोलते हैं? ट्रू स्ट्रेस बोलते हैं। ट्रू स्ट्रेस हम उसको बोलते हैं। नेक्स्ट वन देखिए, the maximum stress material can resist, maximum stress material can resist is called. Maximum stress जो आ, कोई मटेरियल रेजिस्ट करता है उसको अल्टीमेट यानी कि चरम लोड हम उसको बोलते हैं, चरम स्ट्रेस हम उसको बोलते हैं। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। Creep strain is due to, creep strain जो होता है वो किस वजह से होता है? Creep strain is due to is now dead load, dead load की वजह से होता है भाई, dead self weight of structure, उसको आप क्रीप लोड के नाम से जान सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of decrease of length of body due to original length is known as, उसको हम क्या बोलते हैं? तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? The ratio of decrease of length, length पहले इतनी थी, लेंथ जो है वो डिक्रीज हो रही है उसकी ओरिजिनल लेंथ के मुकाबले इतनी हो चुकी है, तो कंप्रेसिव स्ट्रेन लगेगा भाई। ऑप्शन बी, अगर लेंथ बढ़ जाती तो वो टेंसाइल स्ट्रेन होता। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, compressive strain is defined as, compressive strain जो होता है आप उसको डिफाइन कर सकते हैं कैसे? तो रेशियो ऑफ किसका ratio, decrease length original length, ये हमने अभी पीछे क्वेश्चन क्वेश्चन में डिस्कस किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is dimensionless quantity, strain की जो होती है वो डिमेंशनलेस ही होती है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट Expected Questions 73। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।